नमस्कार दोस्तों, Light of Life Trust के अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। 29th और 13 January को आप Marathon में दौड़ने वाले हो और दौड़ने के बाद उसे कैसे कैलकुलेट करना है, किस ऐप का यूज़ करना है और यूज उस ऐप का यूज़ करने के बाद आपने जो दौड़ लगाई है उसे कैलकुलेट करके उसके उसे हमारे वेबसाइट पर Marathon के कैसे अपडेट करना है, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो उसके पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, जो आपकी दौड़ है उसे अपडेट करने का जो ऑप्शन है वो आज तक तो वेबसाइट पे आपको नहीं दिखेगा। वह ऑप्शन आपको तारीख को रात को 12 बजे के बाद अपडेट हुआ आपको दिखेगा।
ट्वेंटी एट्थ
ओके, तो जब आप 29 तारीख को दौड़ लगाओगे और वो उस दौड़ को आप एक ऐप में कैलकुलेट करोगे तो उस ऐप में कैलकुलेट करने के बाद उसका जो स्क्रीनशॉट है उसे आपको हमारी Marathon के वेबसाइट पे लिंक पे अपडेट करना है। तो उसकी पूरी प्रोसीजर मैं आपको बताने वाला हूँ, कौन सा ऐप यूज करना है, किस तरीके से यूज करना है, कैसे उस ऐप को इंस्टॉल करना है, तो उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे।
देखो, हमारी रन को काउंट करने के लिए हम सबसे पहले Strava ऐप जो है यह हम रिकमेंडेड करते हैं। तो Strava ऐप को हमारी मोबाइल से आप इंस्टॉल करोगे प्ले स्टोर पे जाकर। इंस्टॉल करने के बाद नीचे देखिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है या फिर आपके मोबाइल पे ऊपर आ सकता है, तो उसे ओपन करना है इस ऐप को। ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा और हम कंटिन्यू विथ गूगल जो बीच में हमें एक ऑप्शन दिख रहा है, आप फेसबुक से भी कर सकते हो, लेकिन मैं कंटिन्यू विथ गूगल करूंगा। और उसके बाद मेरे जो ईमेल आईडी यहाँ मेरे मोबाइल में है उसमें से मैं किसी एक ईमेल आईडी को क्लिक करके आगे बढ़ूंगा। फिर उसके बाद मुझे मेरी ये बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो फिल करनी है, मेरा नाम, मेरी बर्थ डेट डेट भी मुझे यहाँ सेट करनी है और बर्थडे डेट सेट करने के बाद ओके करके मैं आगे जाऊँगा। फिर जेंडर जो है उसे मैं सिलेक्ट करूँगा और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके आगे जाऊँगा। उसके बाद can we connect you दिख रहा है तो मैं नो करूँगा और आगे जाऊँगा। फिर यहाँ the first month on us यहाँ दिख रहा है स्टार्ट फ्री ट्रायल, तो हम नहीं, नो thanks करेंगे और आगे जाएंगे। रेडी टू रिकॉर्ड तो हम लेटर के ऊपर क्लिक करके uh, हम थोड़ा सा आगे जाएंगे और यहाँ भी स्किप करेंगे। तो इस तरह से हमारा ये ऐप जो है ये इंस्टॉल हो चुका चुका है और सभी सेटिंग हो चुकी है। तो हम आगे देखेंगे कि किस तरह से हम हमारे रन को काउंट कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी हम देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ जब ऐप ओपन करते हो तो नीचे रिकॉर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, तो उस रिकॉर्ड के ऑप्शन के ऊपर सबसे पहले हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ शूज़ का ऑप्शन दिख रहा है, तो वहाँ रन वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, तो हम रन के ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं आपको, रन है, राइड है, तो हम रन के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के बाद हम चलेंगे, चलते रहेंगे। ओके, तो हमें चलना है, तो चलने के बाद इस तरह का जो आपका काउंटिंग जो है वो शुरू हो जाएगा, टाइम शुरू हो जाएगा और उसी के साथ आप कितना डिस्टेंस जो है वो आप कवर कर रहे हो वो भी दिख जाएगा।
और आपका रन खत्म होने के बाद आपको जब स्टॉप करना है तो सबसे नीचे रेड बटन है उसके ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद फिनिश का जो ऑप्शन है उस फिनिश के ऑप्शन के ऊपर हम जब क्लिक करेंगे तो हमें देखिए इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो हमें क्या करना है, टाइटल your run, आपके रन को टाइटल देना है। तो मैं यहाँ फिलहाल LOLT Marathon यह टाइटल देता हूँ मेरे इस रन के लिए, LOLT Marathon. और मैं फिर आगे जाऊंगा थोड़ा सा, तो टाइप ऑफ रन, तो यहाँ मैं फ़िलहाल रेस करता हूँ, Marathon की रेस की थी। और उसके बाद सबसे ऊपर जो सेव का ऑप्शन हमें दिख रहा है, सेव का एक बटन दिख रहा है, तो उस सेव के बटन पे हम क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर जो दिख रहा है राइट साइड को, तो उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और सेव करेंगे। और सेव करने के बाद देखिए इस तरह से मेरा ये रन सेव हो चुका है। तो अभी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और हमारी जो Marathon की जो वेबसाइट है, Marathon की जो लिंक है, उसके ऊपर अपडेट कर सकते हो आपका रन इस तरह से। ओके, थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।